सुप्रभात बच्चों बच्चों, जैसे कि हम पढ़ रहे हैं काल। पिछली वीडियो में मैंने आपको काल के बारे में पढ़ाया कि काल का अर्थ होता है समय। काल की परिभाषा होती है क्रिया के जिस रूप से उसके होने या करने के समय का बोध होता है उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद पढ़े थे, भूतकाल, vartamaan kaal और भविष्यत काल। बेटा पिछली वीडियो में हमारा भूतकाल पूरा हो चुका था, भूतकाल, भूतकाल के छह भेद। अब हम आज पढ़ेंगे vartamaan kaal। तो vartamaan kaal क्या होता है बेटा? vartamaan kaal यानी जो समय अभी चल रहा है। तो किसे कहते हैं vartamaan kaal? क्रिया के जिस रूप द्वारा कार्य के वर्तमान समय में होने का बोध हो उस काल को vartamaan kaal कहते हैं। क्रिया के जिस रूप द्वारा कार्य के वर्तमान समय में होने का बोध हो उस काल को vartamaan kaal कहते हैं। उदाहरण देखिए बेटा, बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, प्रधानाचार्य भाषण दे रहे हैं। तो ये क्रियाएं हैं बेटा vartamaan kaal की, इसे कहते हैं vartamaan kaal। vartamaan kaal के बेटा तीन भेद होते हैं। पहला सामान्य vartamaan kaal, दूसरा अपूर्ण vartamaan kaal और तीसरा संदिग्ध vartamaan kaal। अब सबसे पहला देखिए बेटा सामान्य vartamaan kaal। किसे कहते हैं सामान्य vartamaan kaal? वो देखिए, क्रिया के जिस रूप से उसके vartamaan kaal में होने का पता चले उसे सामान्य vartamaan kaal कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान समय में होने का पता चले उसे सामान्य vartamaan kaal कहते हैं। उदाहरण देखिए बेटा, अंजलि पत्र लिखती है, बच्चे मैदान में खेलते हैं। तो बेटा उपयुक्त वाक्यों में लिखती है और खेलते हैं क्रियाओं से क्रिया का सामान्य वर्तमान में होना प्रकट हो रहा है, अतः ये क्रियाएं सामान्य vartamaan kaal की हैं। दूसरा है बेटा अपूर्ण vartamaan kaal। अपूर्ण यानी जहाँ पे पूरा नहीं हुआ है। तो क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया अभी समाप्त नहीं हुई, अभी चल रही है, उसे अपूर्ण vartamaan kaal कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया अभी समाप्त नहीं हुई, अभी चल रही है, उसे अपूर्ण vartamaan kaal कहते हैं। जैसे रोहन और सोहन पतंग उड़ा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे क्रिया क्या है, पूरी नहीं हुई है, अपूर्ण हुई है, वो पतंग उड़ा रहे हैं। माँ स्वेटर बुन रही है। तो इन वाक्यों में बेटा उड़ा रहे हैं तथा बुन रही है क्रियाओं से ज्ञात होता है कि क्रियाएं अभी समाप्त नहीं हुई है, अभी चल रही है, अतः ये अपूर्ण vartamaan kaal की क्रियाएं हैं। तीसरा है बेटा संदिग्ध vartamaan kaal। संदिग्ध यानी संदेह। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के होने का संदेह हो उसे संदिग्ध vartamaan kaal कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के होने का संदेह हो उसे संदिग्ध vartamaan kaal कहते हैं। उदाहरण देखिए, निधि अभी पढ़ रही होगी। देखो निधि अभी पढ़ रही होगी, यहाँ पे क्या है, संदेह है। माँ बाजार से आ चुकी होगी, तो ये क्या है, यहाँ पे संदेह हो रहा है। तो इन वाक्यों में बेटा पढ़ रही होगी और आ चुकी होगी क्रियाओं से ज्ञात होता है कि क्रिया वर्तमान समय में पूर्ण होने में संदेह है, यानी इन क्रियाओं के पूर्ण होने में संदेह है, अतः ये संदिग्ध vartamaan kaal की क्रियाएं हैं। बेटा आपको इस वीडियो से ये vartamaan kaal को अच्छे से समझना है। अगले वीडियो में मैं आपके लिए भविष्य काल की वीडियो भेजूंगी, आप अपनी बुक से भी इसे पढ़िए और समझिए। धन्यवाद बेटा।